जिन्हें जाना जाता है बॉलीवुड की सिमरन के नाम से, जिन्हें जाता है चुलबुली लड़की के नाम से। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं बॉलीवुड की मशहूर अदाकारा kajol के बारे में। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपकी होस्ट चित्रा, स्वागत करती हूं आप सभी का हमारे चैनल Next9News में। और आज हम बात करने वाले हैं kajol के बारे में। दरअसल हमेशा ही बड़बोले अंदाज से पहचाने जाने वाली kajol को कई बार उनका ये अंदाज महंगा भी पड़ जाता है, जब उनको अपने ही पति ajay devgn से डांट सुनने को मिल जाती है। वेल, ये तो बात है उनके बिहेव को लेकर, लेकिन अगर बात की जाए उनकी प्रोफेशनल लाइफ को लेकर तो बता दें कि जहां kajol ने हमेशा बड़े पर्दे पर राज किया है, उनकी फिल्मों में उनकी सिंपल सिटी को हमेशा लोगों ने खूब पसंद किया। लेकिन अगर देखा जाए तो हाल फिलहाल kajol को कुछ एक फिल्मों में ही देखा जाता है। तो वहीं उनके करियर को लेकर उनकी 13 साल की बेटी nyasa उनकी बेहद मदद कर रही है और इस बात का खुलासा खुद kajol ही करती हैं। दरअसल kajol ने हाल ही में ये बताया है कि उनकी बेटी nyasa ने उन्हें ये समझाया कि वो सोशल मीडिया पर एक्टिव रहे, क्योंकि इससे उनकी ब्रांड वैल्यू बढ़ेगी। और अपनी बेटी की बात को मानते हुए kajol अब आए दिन ही सोशल मीडिया पर कोई ना कोई फोटो पोस्ट करती ही रहती है। यानी ये साफ है कि kajol अब अपनी मां के करियर को समझने लगी है, जिसके चलते अब वो मां की बन चुकी हैं सलाहकार। तो चलिए जानते हैं आज के इस खास प्रोग्राम में क्या कुछ कहा है kajol ने अपनी बेटी nyasa को लेकर, तो साथ ही साथ अपनी आने वाली फिल्म हेलीकॉप्टर इला को लेकर क्या कुछ कहती हैं आप सभी की फेवरेट kajol.
अब DDLJ की उस सिमरन को कौन नहीं जानता जिस सिमरन ने चलती हुई ट्रेन में भागकर अपने प्यार को हासिल किया था। एक्ट्रेस kajol, जिन्होंने अपने फिल्मी करियर में एक से बढ़कर एक किरदार प्ले किए हैं, ना सिर्फ सिमरन बल्कि अंजलि जैसे किरदार में भी उन्होंने बखूबी जान डाली। और kajol जो हमेशा ही बड़े पर्दे पर एक मशहूर चेहरा रही है। बता दें कि इन दिनों kajol अपनी आने वाली फिल्म हेलीकॉप्टर इला के प्रमोशन में बिजी हैं। इस फिल्म में वो एक मां का किरदार निभाने वाली हैं। काफी समय बाद kajol बड़े पर्दे पर नजर आएंगी। तो वहीं बता दें कि ऐसे में kajol अपने होम प्रोडक्शन में तैयार इस फिल्म के प्रमोशन में जी जान से जुट चुकी हैं। वहीं एक खास बातचीत में kajol ने उन्हें काफी कुछ बताया। kajol बताती हैं कि किस तरह से अब उनका करियर सिर्फ उनका नहीं रहा, यानी उनकी बेटी nyasa उन्हें काफी सलाह देती है उनके करियर को लेकर।
दरअसल बता दें कि लंबे समय तक सोशल मीडिया से दूर रह रही kajol को इंस्टाग्राम में लाने का पूरा श्रेय उनकी बेटी nyasa devgan को जाता है। kajol खुद बताती हैं कि उनकी बेटी nyasa के लंबे LECTURE के बाद वह इंस्टाग्राम की दुनिया में आई। जी हाँ दोस्तों, kajol ने बताया उनके करियर में उनकी बेटी nyasa ने उन्हें काफ़ी कुछ सिखाया। उन्होंने बताया कि किस तरह से उनकी बेटी ने उन्हें काफ़ी बड़ा LECTURE दिया। उनकी बेटी nyasa 2.5 साल पहले सोशल मीडिया में नए होने पर एक लंबा LECTURE उन्हें दे चुकी हैं और अच्छी तरह उन्हें ये बात भी समझाई कि अगर वो सोशल मीडिया पर होंगी तो उनकी ब्रांड वैल्यू बढ़ेगी। kajol बताती हैं कि वो भी अपनी बेटी को पूरे ध्यान से सुनती रही। तो साथ ही साथ उनकी बेटी ने उन्हें मीडिया के बारे में भी काफ़ी कुछ सिखाया। उन्हें तो कोई इंटरेस्ट ही नहीं था सोशल मीडिया के बारे में, लेकिन जब nyasa ने समझाई उन्हें हर चीज़ तो उन्हें काफ़ी खुशी हुई और उसके बाद उन्होंने सोशल मीडिया की दुनिया पर कदम रखा। वो बताती हैं कि जब उनकी बेटी ने उन्हें कहा कि उन्हें अपनी फ़ोटो खींचकर सोशल मीडिया पर डालनी होंगी तो kajol कहती हैं कि उन्हें इस चीज़ में कोई इंटरेस्ट नहीं है कि वो अपनी तस्वीर लेकर लोगों के साथ शेयर करें। लेकिन उनकी बेटी ने उन्हें बड़े प्यार से कहा कि आप चिंता मत कीजिए, आप इसे खूब एंजॉय करेंगे। यानी साफ तौर पर जाहिर है कि अब बेटी nyasa मां kajol को सलाह देने लगी हैं कि कैसे वो अपने करियर को और बेहतर बना सकती हैं और इस बात से kajol बेहद खुश है। वहीं अगर देखा जाए तो सोशल मीडिया का हिस्सा बनने के बाद kajol हर कुछ समय बाद कोई ना कोई तस्वीर शेयर करती ही रहती है। यानी उनकी बेटी nyasa की ये बात सच हो गई कि वाकई वो इसे बेहद एंजॉय करेंगी और अगर देखा जाए तो वाकई kajol बेहद एंजॉय भी कर रही हैं सोशल मीडिया पर। वहीं दूसरी तरफ अगर देखा जाए तो kajol जहां फिल्म हेलीकॉप्टर इल्ला में नजर आने वाली हैं, अपनी इस फिल्म को लेकर वो पिछले काफ़ी समय से चर्चा में बनी हुई हैं। इस फिल्म में kajol एक माँ का किरदार निभा रही हैं जो हर पल अपने बेटे के पीछे घूमती रहती हैं। लेकिन बता दें, kajol का कहना है कि अपने इस किरदार से और अपनी असल ज़िंदगी से वो बिल्कुल जुदा है। यानी अपनी असल ज़िंदगी में वो बिल्कुल भी एक हेलीकॉप्टर इल्ला जैसी माँ नहीं है। अपनी फिल्मों के बारे में भी काफ़ी कुछ कहती हैं kajol. वहीं जब उनसे उनकी फिल्म की कमाई के बारे में बात की गई और ये पूछा गया कि वो अपनी इस फिल्म से कैसी उम्मीद रखती हैं, तो वो कहती है कि वो इस फिल्म को लेकर किसी भी तरह की कोई उम्मीद नहीं रख रही हैं। हाँ, इतनी उम्मीद ज़रूर करती हैं कि दर्शकों को यह फिल्म पसंद आए और वो यह प्रार्थना भी करती है कि लोग फिल्म देखने के बाद सराहना ज़रूर करें और बॉक्स ऑफिस पर फिल्म पॉसिबल साबित हो पाए।
वहीं kajol यह भी कहती हैं कि फिल्म अच्छी बनी है और हेलीकॉप्टर इला को लेकर बेहद गर्व महसूस करती हैं। अब जाहिर सी बात है, जिस फिल्म में होंगी kajol, अब उस फिल्म की तारीफें तो खूब की जाएंगी। पर अब देखना ये होगा कि हेलीकॉप्टर इला के किरदार में दर्शक अपनी फेवरेट अदाकारा को कितना पसंद करते हैं, क्योंकि जहां हमेशा ही इनका चुलबुला अवतार देखा गया है, वहीं अब इस फिल्म में उनका ये माँ वाला रोल देखना वाकई दिलचस्प साबित होने वाला है।
बॉलीवुड की चुलबुली एक्ट्रेस kajol जो अपने शानदार अभिनय के साथ साथ अपने चुलबुले अंदाज के लिए भी जानी जाती है, लेकिन कभी-कभी उनका ये चुलबुला अंदाज ही उनको मुसीबत में डाल देता है जब अपने पति से ही उन्हें सुनने को मिलती है। लेकिन आज हम आपको उनके बारे में एक खास बात बताने वाले हैं, लेकिन उससे पहले गौर कराना चाहेंगे कि kajol जल्द ही फिल्म हेलीकॉप्टर इला में नजर आएंगी। तो अपनी फिल्म के प्रमोशन में उन्होंने काफी कुछ कहा। kajol ने इसी दौरान बताया कि किस तरह से उनकी बेटी nyasa उनके करियर में मदद कर रही है। kajol बताती हैं कि वो सोशल मीडिया पर बिल्कुल भी एक्टिव नहीं थी, लेकिन उनकी बेटी nyasa ने उनको समझाया कि अगर वो सोशल मीडिया पर आती हैं तो उनकी ब्रांड वैल्यू बढ़ेगी और इस तरह से वो मां को सलाह दे रही हैं। एक्ट्रेस kajol जो आज किसी पहचान की मोहताज नहीं है, kajol ने फिल्मी पर्दे पर अपनी एक अलग पहचान बनाई है। तो वहीं बता दें, हाल ही में kajol आने वाली फिल्म हेलीकॉप्टर इला की प्रमोशन में बिजी है। इसी के चलते उनको एक बार फिर से स्पॉट किया गया, लेकिन इस दौरान वो जरा गुस्सा भी होते नजर आए। दरअसल मीडिया पर भड़कती नजर आई है kajol जब वो कहती है कि आवाज नीची करके बात करो। देखिए हमारी इस खास वीडियो में kajol का ये अंदाज जब वो भड़कती हुई नजर आई है।
ओरडायची काय गरज नाही. आवाज थोडासा तुमचा पण कमी करा. ओरडायची काय गरज नाही. आवाज थोडासा तुमचा पण कमी करा.
वेल, जहां उनकी पहचान होती है बड़बोले अंदाज से, जहां उनको हर कोई सिमरन के नाम से भी जानता है, kajol ने अपने फिल्मी करियर में हर किरदार से अपनी एक अलग पहचान बनाई है और उनको हमेशा ही एक अलग अलग किरदार के लिए जाना जाता है। kajol की एक्टिंग की दर्शक जितनी सराहना करते हैं वो वाकई काबिल तारीफ है, क्योंकि आज भी kajol बेहद ही खूबसूरत और शानदार एक्टिंग करती नजर आती हैं।
तो वहीं जैसा कि हम बता चुके हैं कि इन दिनों kajol एक बार फिर से नजर आने वाली हैं बड़े पर्दे पर अपनी आने वाली फिल्म हेलीकॉप्टर इला में, और इस फिल्म में वो एक मां का किरदार निभाने वाली है। अपनी इस फिल्म को लेकर क्या कुछ कहा है kajol ने, वो तो आप देख ही चुके हैं हमारे इस खास प्रोग्राम में। तो साथ ही साथ आप सभी को ये भी बता दें कि अपने इस फिल्म को लेकर उन्होंने एक बार ये स्टेटमेंट भी दिया था कि अपनी फिल्म से और अपनी रियल लाइफ से वो बिल्कुल जुदा है, यानी जिस तरह का किरदार उन्होंने फिल्म में निभाया है वो अपनी असल जिंदगी में बिल्कुल ही इससे अलग है। अब देखना ये होगा कि अब हेलीकॉप्टर इला के रूप में दर्शक कितना पसंद करते हैं kajol का। दोस्तों, ये था हमारे आज के इस खास प्रोग्राम में। अब इसी के साथ मुझे दीजिए इजाजत और साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।
अगर आप भी बनना चाहते हैं एंकर और रिपोर्टर, वीडियो एडिटर, कैमरामैन या फिर स्क्रिप्ट राइटर, तो हमें संपर्क करें।